नमस्कार। एबॉर्शन की ये पूरी सीरीज़ में हम देखने वाले हैं कि एबॉर्शन क्या होता है, कितने प्रकार के एबॉर्शन होते हैं, एबॉर्शन किट लेने के बाद कितने दिन तक आपको ब्लीडिंग हो सकती है, फिर एबॉर्शन होने के बाद कितने दिन बाद आपके पीरियड्स आना नॉर्मल बात होती है, एबॉर्शन होने के बाद कब आपको संबंध रखना चाहिए, एबॉर्शन के बाद आपको क्या खाना चाहिए और किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। एबॉर्शन से रिलेटेड हर चीज़ इस टॉपिक के अंडर हम कवर करने वाले हैं और इससे रिलेटेड आपको अगर कुछ सवाल है तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना न भूलें। और बहुत से बार पेशेंट जब क्लिनिक में आते हैं तो बहुत चिंतित हो जाते हैं कि मैम मुझे डेढ़ दो महीने पहले मेरा एबॉर्शन हुआ था, मैंने किट लिया था पर अभी भी पीरियड्स नहीं आए हैं, या फिर सर्जिकली एबॉर्शन किया है यानी कि डीएनसी करके गर्भ बच्चादानी में से निकाल लिया है तो उसके भी कुछ एक महीना हो गया, डेढ़ महीना हो गया, अभी तक पीरियड्स नहीं आए, तो नॉर्मली मैम मुझे कब पीरियड्स आना चाहिए। सो, इसी से रिलेटेड आज हम बात करने वाले हैं, तो चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही में बेल बटन दबाना न भूलें ताकि general health related, women health related authentic information आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। सो, abortion के कितने दिन बाद आपको पीरियड आना चाहिए ये इस बात पे निर्भर करता है कि आपका किस प्रकार का एबॉर्शन हुआ है। यानी कि अगर आपका स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन हुआ है, यानी कि खुद से गर्भपात हुआ है, आपने कुछ हैवी वर्क किया था फिर या फिर अनड्यू आपका ट्रैवलिंग हो चुका था और उसके बाद आपको पे सीवियर पेन इन एब्डोमेन और ब्लीडिंग होके एक या दो दिन में अगर आपका कंप्लीट एबॉर्शन हो चुका है तो लास्ट डे ऑफ ब्लीडिंग से लेके आपको थर्टी टू फोर्टी डेज़ के अंदर आपके नेक्स्ट पीरियड्स आ जाने चाहिए। अगर आपके रेगुलर पीरियड्स है, यानी कि अगर किसी की मेंस्ट्रुअल साइकिल 25 दिन की हो सकती है, किसी की 28 दिन की या किसी की 35 दिन की, सो 21 से 35 दिन के अंदर जिस किसी महिला की मेंस्ट्रुअल साइकिल है उस हिसाब के हिसाब से आपके नेक्स्ट पीरियड एबॉर्शन के बाद आने चाहिए। फिर अगर आपका मेडिकल अबॉर्शन हुआ है, यानी कि अगर गोली खा के या अबॉर्शन किट खा के अगर आपका अबॉर्शन हुआ है तो उस कंडीशन में आप किस प्रकार से गोली लेते हो उसके ऊपर आपके नेक्स्ट पीरियड डिपेंड होते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल आप सही तरीके से अगर किट लेते हो with doctors advice, with gynaecologist advice, आप सही तरीके से अगर किट लेते हो तो आपका जो एबॉर्शन है, जो ब्लीडिंग है वो आपको हार्डली एक या दो दिन रहेगा। तीन दिन से ऊपर आपको नॉर्मली अगर कंप्लीट एबॉर्शन है तो आपको ब्लीडिंग नहीं होगा। बट अगर आपका ब्लीडिंग सात से आठ दिन तक रहता है तो जो लास्ट दिन आपका ब्लीडिंग का है, मेडिकल एबॉर्शन किट लेने के बाद जो लास्ट दिन तक आपको ब्लीडिंग रही है, वहाँ से लेकर अगर आपको तीस थर्टी टू फोर्टी डेज़ तक कुछ भी ब्लीडिंग नहीं होती है स्पॉटिंग भी नहीं, हार्डली स्पॉटिंग होती है या स्पॉटिंग भी नहीं होती है, तो आपको थर्टी टू फोर्टी डेज़ के अंदर आपकी माहवारी आ जानी चाहिए। फिर अगर आपका सर्जिकल एबॉर्शन होता है, यानी कि विथ इंस्ट्रूमेंट्स आपका गर्भ निकाल लिया है, विथ मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स या मेडिकल औजारों के साथ अगर आपका गर्भपात हुआ है, तो उस कंडीशन में जो जिस दिन आपका गर्भपात किया था वो दिन या उसके दूसरे दिन तक आपको ब्लीडिंग हो सकती है। मोस्टली सिर्फ एक ही दिन सर्जिकल एबॉर्शन में ब्लीडिंग होती है। ये इसका एडवांटेज है कि आपको बहुत दिन तक ब्लीडिंग नहीं रहती है। सो अगर आपको सर्जिकल एबॉर्शन होता है तो जिस दिन आपका सर्जिकल एबॉर्शन हुआ है वहाँ से एक महीने तक, थर्टी डेज़ तक या एट द मोस्ट फोर्टी डेज़ तक आपको माहवारी आ जानी चाहिए। फिर अगर आपका मेडिकल अबॉर्शन होता है उस केस में आपके जो नेक्स्ट पीरियड होते हैं वो मे बी थोड़े से हेवी पीरियड्स आपको हो सकते हैं, यानी कि ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकती है नॉर्मल पीरियड से। और अगर आपका सर्जिकल अबॉर्शन हुआ है सो सर्जिकल अबॉर्शन में जब हम गर्भ निकालते हैं तो उसके साथ जो बच्चादानी की इनर लाइनिंग होती है जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं वो भी थोड़ी बहुत वो गर्भ के साथ बाहर आ जाती है। सो जो नेक्स्ट पीरियड होते हैं वो मे बी आपके पहले पीरियड्स जैसे नॉर्मल पीरियड्स आते हैं वैसे ही जा सकते हैं, या फिर बहुत से पेशेंट्स में वो थोड़े कम भी हो सकते हैं, यानी कि नॉर्मल पीरियड से आपको कम ब्लीडिंग भी हो सकती है सर्जिकल एबॉर्शन के केसेस में। फिर अगर नॉर्मली आपकी माहवारी इरेगुलर रहती हो, यानी कि एबॉर्शन के पहले आपको वैसे ही डेढ़ महीने बाद या दो या तीन महीने बाद माहवारी आती थी, तो बहुत से बार इस बार भी आपको एबॉर्शन के बाद मे बी डेढ़ दो महीने तक माहवारी आ सकती है। बट मेरी एडवाइस ये रहेगी कि आप one one and half month यानी कि फोर्टी फाइव डेज़ तक आप खुद से माहवारी आने की राह देख सकते हैं। फिर डेढ़ महीने बाद आपको एक प्रेगनेंसी टेस्ट करवा लेनी चाहिए, कहीं गलती से वापस से प्रेगनेंसी तो नहीं रह गई। अगर वो टेस्ट निगेटिव आती है तो उसके पंद्रह दिन बाद यानी कि एबॉर्शन के दो महीने बाद आपको वापस से प्रेगनेंसी टेस्ट करवा लेनी चाहिए। और अगर वो भी प्रेगनेंसी टेस्ट निगेटिव आती है तो आपको आपके गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए। क्यों वो इसलिए क्योंकि बहुत से बार पीसीओएस के पेशेंट में या फिर हार्मोनल डिस्टर्बेंस के बहुत से केसेस में ऐसा देखा गया है कि एबॉर्शन के बाद ओवेरियन सिस्ट फॉर्म होती है, यानी कि बीजाशय या अंडाशय में बहुत से बार सिस्ट फॉर्म हो जाती है जिसकी वजह से भी आपकी माहवारी रुक जाती है। अगर और ये चीज़ आपको अल्ट्रासाउंड यानी कि सोनोग्राफी पे पता चलती है। सो आपके गायनेकोलॉजिस्ट को अगर लगता है डाउट है तो वो आपको सोनोग्राफी एडवाइस कर सकते हैं। और अगर सिस्ट है या जो कुछ भी हार्मोनल डिस्टर्बेंस है उसके लिए पहले आपको माहवारी आने के लिए गोली दी जाएगी और फिर उसके बाद में दो या तीन महीने के लिए आपको हार्मोनल ट्रीटमेंट देके वो हार्मोनल डिस्टर्बेंस को करेक्ट किया जाएगा। सो, आज के वीडियो में हमने देखा कि जो भी प्रकार का आपका एबॉर्शन होता है, यानी कि स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन, मेडिकल एबॉर्शन या सर्जिकल एबॉर्शन, आपको अगर रेगुलर पीरियड्स है तो थर्टी टू फोर्टी डेज़ के अंदर आपको नेक्स्ट पीरियड एबॉर्शन के बाद आ जाना चाहिए। और अगर आपके इरेगुलर पीरियड्स है तो फोर्टी टू सिक्सटी डेज़ यानी कि दो महीने तक आप पीरियड्स के लिए राह देख सकते हो। अगर सिक्सटी डेज़ तक भी आपके पीरियड्स नहीं आते हैं तो आपको आपके गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए और फर्दर ट्रीटमेंट लेना चाहिए। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो और ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है तो ये जानकारी आप आप तक ही सीमित न रखिए, इसे आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़रूर शेयर कीजिए और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।